हेलो एवरिवन आप सभी का स्वागत हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल करेंट अफैर्स पर रवी पर फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे आपसे अगस्त 2023 के फुल मंथ करेंट अफैर्स को फ्रेंड्स हमने यहापे लिया है आपके लिए मोस्ट इंपोर्टन रहने वाला है तो पूरे वीडियो के एंड तक बने रहे हम यहापर आपके लिए मोस्ट इंपोर्टन खोशन को ले करा आए है और खरप्रेंड्स हर वीडियो क条र इस वीडियो के एंड भी अपके लिए टेस्ट कोक्षिन कौन सा बनेगा तो ये बनेगा धौल पूर करोली टाइगर रिजर्व जो की राजस्थान में बनने जा रहा है राइट अगला कोशन है फ्रेंट्स आपका इस रो ने सोर्य और स्वार प्रभमंडल की निरिक्षन करने के लिए आधित्य एलवन मिशन को किस रॉकेट से लॉं तो यहाँ पर हाइटरोजन फ्यूल सेल बस सर्विस को स्टार्ट किया गया है ले लदाग से ओके तो अगला कोशन है फ्रेंट्स आपके यहाँ पर स्वायू सर्वेक्षन 2023 में कौन सा शहर पहले स्थान पर रहा है इंदोर ओके बात करें अगले कोशन की तो देखें चंद तो फ्रेंट्स आप जो देख रहे हैं यहाँ पर इसी तरीके से हम हर एक कोशन को यहाँ पर आपके लिए कवर करेंगे तो आपको जुड़े रहना है पूरे एंड तक ओके अगला कोशन है फ्रेंट्स आपका यहाँ पर देखें डिवाइन मिस इंटरनाशनल इंडिया 2023 का पर बने हैं जस्टिश प्रकाश रिवास्तव ओके नेक्स देखें मिस अर्थ इंडिया 2023 का किताब किस ने जीता है तो मिस अर्थ किताब को जीता है प्रिया सेन ने नेक्स कोशन है फ्रेंट्स आपका यहाँ पर क्रिकेट टोर्नमेंट एशिया कप 2023 की मेजबानी कौन सा द सबसे स्वच जीले को पुरुषकृत करने के लिए Most Outstanding District Initiative मोधी पुरुषकार शुरू किया है तो Most Outstanding District Initiative को स्टार्ट किया गया है असम राज के द्वारा अगला कोशन है आपका 100% इथनॉल पर चलने वाली दुनिया की पहली Electronic Flex Fuel Toyota Innova MPV कार को किस ने लॉंच किया है तो Toyota Innova MP पहले Electric Flex Fuel को लॉंच किया गया है नितिन गडगरी के द्वारा ओके अगला कोशन है फ्रेंड्स आपका यहाँ पर भारत और एशियाई विकास बैंक मिलकर किस शहर में जलवायू परिवर्तन और स्वास्त क्रेंद स्थापित करेंगे तो भारत और एशियाई विकास बैंक जिसे हम English में Asian Development Bank कहते हैं यह दोनों मिलकर यहाँ पर जलवायू परिवर्तन और स्वास्त केंदर को दिल्ली में स्थापित करेंगे ओके अगला कोशन है आपका दक्षिन एशिया का पहला प्रजाती अस्थित्व केंदर कहां स्थापित किया जाएगा तो दक्षिन एशिय खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदल कर नया नाम क्या हो गया है तो खेलो इंडिया महिला लीग का नया नाम हो गया है अस्मिता महिला लीग राइट अपका नेक्स कोशन है चांद के दक्षिनी धुरूफ पर अपने लैंडर की सॉफ्ट लैंडिंग करवाने वाला अगला कोशन है आपका भारत के पहले स्वदेशी रूप से विक्सित next generation magnetic resonance imaging MRI scanner जिसको हम शौर्ट में कहते हैं का अनावरण किस ने किया है तो इसका अनावरण किया गया है डॉक्टर जितेंदर सिंग के द्वारा ओके फ्रेंट्स नेक्स कोशन है किस राज सरकार ने प्राण वायू देवदा पेंशन योजना को शुरू किया गया है हर्याना सरकार के द्वारा ओके बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ तो देखिए भारत की पहले हाईरोजन इंधन उद्योग का स्थापना किया जाएगा जमशेदपूर जारखन में ओके फ्रेंट्स नेक्स कोशन ह खिलाफ अमरित व्रिक्ष अंदूलन नामक एप को किस राजे ने लॉंच किया है तो किस राजे सरकार ने इसे लॉंच किया है अमरित व्रिक्ष अंदूलन नामक एप को तो ये असम राजे के द्वारा लॉंच किया जाएगा बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ देखिए वित मंत्रालय ने किस कंपनी को भारत की 14 नवरत्न कंपनी के रूप में मंजूरी दी है तो वित मंत्रालय द्वारा ONGC विदेश लिमिटेड को 14 नवरत्न कंपनी के रूप में मंजूरी दे दी गई है नेक्स्ट है भारत के पहले Radio Frequency Seeker of Aakash का निर्माण किस ने किया है तो Seeker of Aakash का निर्माण किया गया है भारत Dynamics Limited के द्वारा यानि कि इसको शॉर्ट में हम BDL कहते हैं इसके द्वारा फ्रेंड सबका अगला कोशन है आपर FIFA महिला विशुकब 2023 का खिताब किस ने जीता है तो देखिए FIFA महिला किताब को जीता गया है यहाँपर Spain के द्वारा इसका आयोजन्स थल था Australia और New Zealand तो Australia और New Zealand में इसे करवाया गया था Nova Sunscrant था इसका इस बारगा और शुभंकर यानि कि इसका mascot जो था वो था तजूनी और बात करें आपर slogan क्या दिया गया था आदर्श वाक के क्या था यह था Beyond Greatness ओके नेक्स कोशन को देखिए दुनिया का पहला 3D rocket अगनी बार्ण किस नीजी स्पेस एजेंसी द्वारा लाँज किया जाएगा तो यहाँपर पहला 3D rocket जिसका नाम दिया गया है अगनी बान इसको लॉंच किया जाएगा अगनी कुल कॉस्मॉस चिन्ने के द्वारा तो फ्रेंट्स आपका अगला कोशन है यहाँपर किस राजी ने अबुआ अवास योजना शुरू की है तो अबुआ अवास योजना को शुरू किया गया है जारकन राजी के द्वारा नेक्स कोशन है फ्रेंट्स आपका वनों को बढ़ावा और जलवायू परिवर्तन के खिलाफ लडाई में योगदान देने के लिए अमरित ब्रिक्ष अंदोलन किस राजी ने शुरू किया है तो यह भी हमने पढ़ लिया इसको यहाँ पर शुरू किया गया है असम के द्वारा बात करें अगले कोशन की तो देखे केंद्रे मंत्री अश्विनी वैश्णव ने भारत के पहले 3D मुद्रत डागघर का उधगाटन कहां किया है तो 3D मुद्रत डागघर का उधगाटन किया गया है बेंगलूरू में तो फ्रेंट्स आपका अगला कोशन है यहाँ पर देखेगा दो करोड महिलाओं को आत्म निर्भर एवं सशक्त बनाने के लिए केंद्र सरकार ने 2023 में किस योजना को शुरू किया है तो यहाँ पर 2023 में केंद्र सरकार द्वारा लगपती दीदी योजना को शुरू किया गया है तो यह सशक्त करेगा आत्म निर्भर बनाएगा दो करोड महिलाओं को नेक्स कोशन है आपका फ्रेंट्स सभी आदिवासी बस्तियों को 12 मासी सडक से जोडने के लिए भगवान बिर्सा मुंडा सडक योजना किस राजने शुरू की है तो भगवान बिर्सा मुंडा सडक योजना को शुरू किया गया है महरास्ट्र राज्य के द्वारा बात करें अगले question की friends यहाँ पे तो देखें आदिते L1 mission सूर्य पृत्वीद प्रणाली के Lagrejian point L1 के पास किस orbit में स्थापित किया जाएगा तो देखें तो इसको जो है आदिते L1 mission को लॉन यहाँ पर स्थापित किया जाएगा हेलो आर्बिट पे ठीक है तो फ्रेंट्स यहां पर बात करें लेगरेजियन पॉइंट क्या होता है दोखें यह एक ऐसा पॉइंट होता है जहां पर सूरे की और पृत्वी की गुरुत्वा कर्शन बल्ज होती है बराबर हो जाती है तो इसकी वज़े से क्या होता है अगर को इत्य एलवन मिशन को नेक्स कोशन है ग्रामीन मित्र योजना किस राजने शुरू की है तो इस योजना को शुरू किया गया है गोवा के द्वारा नेक्स कोशन है फ्रेंड्स आपका गर्ववती महिलाओं के लिए रेस्पिरेटरी सिंकार्टियल वाइरस RSVK पहले टीके अबराइसफो को मंजूरी देने वाले दुनिया का पहला देश कौन सा बना है तो देखे इसका जो टीका है यानि कि जो वैक्सीन है अबराइसफो इसको मंजूरी देने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है यहाँ पर अमेरिका और इस टीके का निर्मान किया गया है कंपणी के द्वारा रईट बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ तो देखिया ICC ने पुरुष क्रिकेट विश्वकप 2023 के लिए क्या शुभंकर यानि कि मैस्कॉर्ट लॉंज किया है तो ICC ने पुरुष क्रिकेट विश्वकप 2023 के लिए Tricat Overs नाम का मैस कॉट यानि कि शुभंकर को लॉंच किया है अगला कोशन है आपका इसरो और जपानी अंतरिक्ष एजेंसी जाकसा द्वारा चंदरमा के ध्रुविय छेत्रों में पानी की खोज के लिए लिउपेक्स मिशन को किस वर्ष में लॉंच किया जाएगा तो फ्रेंट्स कंफ्यूज हो जाएंगे अगर आपको नासा दे दिया जाए या फिर एसे दिया जाए ओके रॉसकोस मॉस दे दिया जाए तो यहां पर आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है इसलिए याद रखें जपान के साथ लिउपेक्स मिशन को शुरू की जा रहा है ओके सवारा अलू अर्जुन के द्वारा बात करें को कौन सी इनकी फिल्म के लिए दिया गया था तो इनकी फिल्म जो थी पुश्पाता राइस इस फिल्म के लिए इन्हें ये अवार्ड दिया गया था ओके और साथने बात करते हैं यहां पर सर्विस्रेश्ट अभिनेतरी का पुरुसकार किसको दिया गया है तो ये दिया गया है आलिया भट को उनकी मूवी यानि कि उनकी फिल्म गंगो बाय काठ्यावाडी के लिए और साथ ही में कृती सेनौन उनकी फिल्म मीमी के लिए ये भी आपके लिए काफी जादा important question रहने वाला है इसको भी आप जरूर डबल टिक करें बात करते हैं अगले question की तो देखें मुख्यमंत्री सचक्त बहना उत्सव योजना किस राजने शुरू की है तो मुख्यमंत्री सचक्त बहना उत्सव योजना को शुरू किया गया है उत्राखंड सरकार के द्वारा बात करेंगी अगले question की दोजार चौबिस में ब्रिक्स समू में कितने नए देश शामिल होंगे तो दोजार चौबिस के ब्रिक्स समू में यहाँ पर टोटल नए देश जो है छे देश शामिल होने वाले हैं देख लेते हैं कौन से छे तो मैंने आपके लिए छोड़ा सा ट्रिक्स भी बताया था है यहाँ पर देख लीजे नाम में ही है ब्रिक्स के वर्ड्स में ही है ब राजील आर से आ जाता है रश्या याने कि रूस आई से है इंडिया सी से है चाइना चीन और एस से है साउथ-आफरिका याने की दक्षिन तो अभी फिलाल जो है ये पांच देश शामिल है ब्रिक्स में तो friends इसकी formation की बाद जो है पहली बाजने की formation इसका किया गया था 2006 में और साथ में जो यहाँ पर 2009 में इसका फर्स्ट ब्रिक्स समिट हुआ था तो friends जब 2006 में इसका formation हुआ था उस time पे इसमें दक्षिन अफरिका नहीं थी बाद में 2010 में दक्षिन अफरिका इसमें शामिल हुई है तो आपको यह पॉइंट यहाँ पर याद रखना है अगला question है friends आपका यहाँ पर तो अगले question में जाने से पहरे मैं आपको बता दूँ कि हमारी जो paid PDF की website है वो है www.ravibookspdf.com ओके तो यह launch हो गई है यहाँ पर आपको रवी सर्गी all subject जी के current affairs की PDF बोट in English and Hindi medium मिल जाएगी ठीक है English और Hindi medium दोनों में आपको मिल जाएगी तो आप इसको यहाँ से जाकर के purchase कर सकते हैं ओके तो जरूर चेक आउट करिएगा इस website को बढ़ते हैं हम अगले question की तरफ तो देखे अगला question है राश्ट्रिय smart city पुरुसकार 2022 में सर्वस्रेश्ट शहर का पुरुसकार किसने जीता है तो राश्ट्रिय smart city पुरुसकार 2022 जीता गया है इंद्वार रवारा बात करें यहाँ पर राज्य जो थे उनके यहाँ पर first, second, third कौन आए हैं तो देखे प्रथम स्थान राज्यों में दिया गया है मध्य प्रदेश को और केंद्र शाशित प्रदेश में दिया गया है चंदीगड को next है अगस 2023 में किस देश ने PM नरिंद्र मोधी को अपने दूसरे सबसे बड़े नागरिक पुसकार Grand Cross of Order of Honor से सम्मानित किया है तो Grand Cross of the Order of Honor दिया गया है नरिंद्र मोधी को ग्रीस के द्वारा बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ तो देखें किस देश ने भारत के साथ व्यापार बढ़ाने के लिए अलाइव विद अपॉर्शनिटी अभ्यान शुरू किया है तो अलाइव विद अपॉर्शनिटी को शुरू किया गया है ब्रिटेन देश के द्वारा तो बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ तो देखे फ्रेंट्स इनफोसिस ने किस महीला टेनिस खिलाडी को अपना नया ब्राइन अम्बाज़डर बनाया है तो इनफोसिस ने इगा स्विटेक जो की पॉला एंड से हैं इनको अपना यहाँ पर नया brand ambassador बनाया है बात करें अगले question की पचिसवे राजीव गांधी उराश्ट्रे सद्भावना पुरुसकार 2020-21 से किसे समानित किया गया है तो यहाँ पर राजीव गांधी राश्ट्रे सद्भावना पुरुसकार दिया गया है वनस्थली विद्या पीट को अगला question है friends आपका यहाँ पे भारत के पहले और उर्जा संचालित cycling track healthway का उद्घाटन कहां किया गया है तो इसको यहाँ पर उद्घाटित किया गया है है एदराबाद में नेक्स देखिए वित्य उद्योग विकाश परीशत के नए अध्यक्ष कौन बने है तो यहाँ पर वित्य आयोग विकाश परीशत के नए अध्यक्ष बन गए है ओमेश रेवनकर नेक्स्ट है वर्ष 2023 में वैस्ष्विक परियावरण सुविधा की सातवी अध्यक्ष परियावरण सुविधा की सातवी असेंबली को वैंकूवर कनाड़ा में आयोजित किया गया है अगला है पाकिस्तान में भारतिय उच्च योग की कमान समालने वाली पहली महिला IFS ओफिसर कौन बनी है तो यह बन गई है गीति का श्रिवास्ताव यह बन गई है कौन पाकिस्तान में भारतिय उच्च योग की कमान समालने वाली पहली महिला IFS ओफिसर बात करें अगले कोशन की तो देखें चंदरायन 3 के प्रग्यान रोवर ने चांद के दक्षिनी धुरूफ पर किन तत्वों की मौजूदगी की पुष्टी की है तो देखें चंदरायन 3 के लाँज होने के बाद यहाँ पर चंदरायन 3 के प्रग्यान रोवर ने क्रोमेशियम, टाइटेनियम, ऑक्सिजन, आइरन, अलुमीनियम, सल्फर, मैंगनीज और सिलिकॉन की मौजूदगी की वहाँ पुष्टी की गई है अगला है, देखें, पहला महिला एशियाई होकी, विश्वकप, क्वालिफायर, किसने जीता है, तो यह जीता गया है भारत के द्वारा और इसको आयजित किया गया था, साला ला जो की ओमान में है 2023 में जारी लगु सिचाई योजनाओं की छटी गणना की रिपोर्ट की अनुसार सबसे अधिक लगु सिचाई योजनाओं किस राज्य में है तो सबसे जादा लगु सिचाई योजनाओं जिसको हम इंग्लिश में कहते है माइनर इरिगेशन स्कीम्स ये है उत्तर प्रदेश में और इसकी जारी करता है इस रिपोर्ट की जारी करता है जल शक्ती मंत्रा लै, ओके अगला कोशन है फ्रेंड साब का केंदर सरकार ने अवैद खनन को रोकने के लिए किस मुबाइल एप को लाँच किया है तो यहाँ पर केंदर सरकार के द्वारा अवैद खनन को रोकने के लिए खनन प्रहरी नामक एप को लाँच किया गया है next है किस देश ने ओरॉन नामक उन्नत खूफ्या विमान spie aircraft विक्सित किया है तो ओरॉन नामक उन्नत खूफिया विमान को इसराइल दौरा यहाँ पर विक्सित किया गया है अगला है friends आपका question ब्रह्मार्ण के X-ray प्रकाश का अध्यन करने वाला स्क्रिज्म अंतरिक्ष मिशन को किस स्पेस एजेंसी द्वारा लॉंज किया जाएगा तो देखें ये जो अंतरिक्ष मिशन है XRISM इसको लॉंज किया जाएगा जाकसा यानि कि जपान की स्पेस एजेंसी के द्वारा इसका फुल फॉर्म देख लीजिए X-ray Astronomy Recovery Mission ये इसका फुल फॉर्म है अगला कोशन है फ्रेंट्स आपका मचुहारो को स्थानी भाषा में मौसम और चक्रवात की चेतावनी प्रदान करने के लिए किस संसादन को नाब मित्र दिवाइस का सफलता पूर्वक परिक्षन किया है तो यहाँ पर नाब मित्र नामक दिवाइस का सफलता पूर्वक परिक्षन किया गया है इसे रोके द्वारा तो फ्रेंट्स ये भी आपके लिए काफी ज़्यादा इंपोर्टन्ट होने वाला है बात करते हैं हम अगले कोशन की यहाँ पर तो देखें द्विवार्शिक समुद्री अभ्याष और इंडेक्स 2023 किन दो देशों के नौसेना के बीच में आयोजित होगा तो आपको नाम से ही समझ में आ रहा होगा ये औस्ट्रेलिया और भारत के बीच में करवाया जाएगा और इसको सिड्नी औस्ट्रेलिया में आयोजित किया जा रहा है इसका ये पाच्वा संसकरण है और यहाँ पर भारत की जो जहाजिश में शामिल होने वाली है इस अभ्यास में वो है आयनेस सहाद्री और आयनेस कोलकाता नेक्स्ट है अगला कोशन है दो हजार तेस में भारत की द्रिष्टी बादित महिला क्रिकेट टीम ने आई बी ऐसे विश्व खेलों में कौन सा पदक जीता है तो देखें इंडियास ब्लाइंड वुमें क्रिकेट टीम जो है है तो यह मनाया गया है 29 अगस्त को नेक्स्ट कोशन है फ्रेंट्स आपका भारत में पहली बार पांचवे विश्व कॉफी सम्मेलन 2023 का आयोजन कहां किया जाएगा तो पांचवे विश्व कॉफी सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा बैंगलूरू में और इसका यहां पर थीम दिया गया है देखें थीम है इसका प्रदानमंत्री नरेंदर मोदी ने उननत खेती के लिए सलफर लेपित उर्वरक यूरिया गोल्ट को कहां पर लॉंच किया है तो इसको लॉंच किया गया है सीकर राजस्थान में बात करते हैं आपके अगले कोशन की तो देखें भारत का पहला सेप्टिक टैंक मोक्त और सौ प्रतीशत घरों में सौचालय वाला शहर कौन सा बनेगा तो यह बन जाएगा यहाँ पर नवी मुंबई ओके चलते हैं अगले कोशन की तरफ देखें किस राज के मनु कुराड आम को भगोलिक संकेतर जी आई टैग प्रदान किया गया है तो यहाँ पर मन कुराड आम क को जी आई टैग दिया गया है गोवाय का लूपर चा परोजक्ड टाइगर का विलया कर दिया गया है प्रोजेक्ड औरstone के लिए आफ horses ये भी आपके एक्जाम के लिए काफी ज्यादावं city कर दीज saw नेक्स्स कोशन है किस देश दुनिया की सबसे बड़ी 16 मेगवार्ट शमता वाली विशाल पवन टर्बाइन स्थापित की है तो यहाँ पर चीन के द्वारा सबसे बड़ी 16 मेगवार्ट शमता वाली विशाल पवन टर्बाइन को स्थापित किया गया है अगला कोशन है पंदरवे ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2013 का आयोजन कहां हुआ है तो देखे इसका आयोजन हुआ है जुहांस बर्ग दक्षिन आफरिका में बात करे भारत की अध्यक्षता किसने की है तो इसका अध्यक्षता किया गया है नरेंदर मोधी के द्वारा और इसका थीम दिया गया था इस बार का ब्रिक्स एन अफ्रिका पार्टनर्शिप फोर म्यूच्वली अग्जलरेटड ग्रोथ सस्टेनेबल डवलप्मेंट एंड इंक्लूजिब मल्टी लैटरिजम तो ये इसका यहाँ पर थीम दिया गया था बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ देखें आपका अगला कोशन है यहाँ पर भारत को सिक्षा के वैश्विक केंदर के रूप में बढ़ावा देने के लिए केंद्रिय सिक्षा मंत्री धर्मेंदर प्रधान और केंद्रिविदेश मंत्री जैशंकर ने किस पोर्टल को शुरू किया है तो यहाँ पर हमारे केंद्रिय सिक्षा मंत्री और केंद्रिविदेश मंत्री के द्वारा Study in India पोर्टल को शुरू किया गया है देखे अगला कोशन है आपका फ्रेंड्स यहाँ पे किस राज की नाथ तुवारा पिछवाई पेंटिंग को भौगोलिक संकेतक यानि कि GI टाइक प्रदान किया गया है तो इसको राजस्थान स्टेट का GI टाइक प्रदान किया गया है नेक्स्ट है नेशनल एरोस्पेस लाबोर्टरी यानि कि N.A.L. ने जीलों के खर्पत वार्ट हटाने के लिए जल्दोस्त नामक एरबोट को कहां पे लाँच किया है तो जल्दोस्त नामक एप को लाँच किया गया है बेंगलूरू करनाटका में फ्रेंट्स आपका अगला कोशन है यहाँ पर क्वालकम इंडिया ने के नए अध्यक्ष कौन बन गई है तो क्वालकम इंडिया के नए अध्यक्ष सावी सोईन बन गई है नेक्स्ट कोशन है नेचिया ने राजमार्ग उपियोग करता के अनुभव को बढ़ाने के लिए क किस नागरिक केंद्रिक एक क्रित मोबाइल एप्लिकेशन को लूँच किया है तो देखें यहाँ पर लॉंच किया गया है Rाज मार्ग यात्रा नामक एप्लिकेशन को नेक्स्ट है भारतिय वायु सेना को किस देश से एर लॉंच्ट स्पाइक नॉन लाइन ओफ साइट एनल उएस एंटी टैंक गाइड़ दिसायल मिली है तो यहाँ पर एंटी टैंक गाइड़ दिसायल मिली गई है इसरायल के द्वारा देखते हैं अगले कोशन को यहाँ पर दास्ट्रिय बाल अधिकार संदक्षन आयोग एनसी पीसी आर ने बाल देख बाल ग्रहों को निगरानी के लिए किस पोर्टल को लॉंच किया है फायर नौसैनिक अभ्यास किस देश ने शुरू किया है तो यहाँ पर ओशिन शील 2023 नामक अभ्यास को शुरू किया गया है रूस के द्वारा ओके फ्रेंट्स अपका अगला कोशन है किस राजय सरकार ने शुब यात्रा नामक एक अभूतपूर योजना शुरू की है तो शुब यात्रा नामक यहाँ पर योजना को शुरू किया गया है केरला राजय सरकार के द्वारा अगला कोशन है किस एरलाइन कंपनी ने दाविस्ता नामक अपना नया लोगो लॉंच किया है तो देखें दाविस्ता नामक यहाँ पर नया लोगों लॉंच किया गया है एर इंडिया कंपनी के द्वारा अगला है कोशन आपका पुरातत विदो ने संगम यूग से जुड़ी एक क्रिस्टल क्वाज वजन इकाई की खोज कहां पर की है तो यहाँ पर इसकी खोज की गई है कि लाड़ी तमिल नाडो में बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ तो देखें केंद्रे स्वास्त और परिवार कल्यान मंतरी मंसुक मांडविया ने भारत में लसी का फाइलेरिया को किस वर्ष तक समाप्त करने का लक्ष रखा है तो देखें लसी का फाइलेरिया को समाप्त करने के लिए लक्ष दिया गया है 2027 ओके अगला कोशन है फ्रेंड्स आपका विश्वाहाती दिवस 2023 कब मनाया गया है तो इसको मनाया गया है 12 अगस्त को और थीम दिया गया था आपका अगला कोशन है यापर महिला करमचारियों द्वारा प्रबंदित किया जाने वाला भूसा वर्ड डिविजन का पहला पिंक स्टेशन कौन सा बना है तो यहाँ पर पिंक स्टेशन बन गया है न्यू अमरावती रेल्वे स्टेशन जोकी महरास्ट्रों में है राइट नेक्स्ट कोशन है आपका एशियन होकी चैंपिंशिप ट्रॉफी 2023 का किताब किस देश ने जीता है तो यहाँ पर एशियन होकी चैंपिंशिप ट्रॉफी को जीता गया है भारत के द्वारा ओके फ्रेंड्स चलते हैं अगले कोशन की तरफ तो देखिए भारत का पहला कृ प्रिशी डेटा एक्सचेंजने की एडेक्स को लॉंच किया गया है है तो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं यहाँ पर सारे कोशन्स काफी इंबॉटन है जो हम आपके लिए कवर करवा रहे हैं तो आपको बस वीडियो के एंटर जुड़े रहना है यह सारे कोशन्स आपके एक सीर्ष स्थान पर हैं तो यहां पर जमीनी स्थर के 120 मीटर उपर पवन उर्जा शम्ता के मामले में गुजरात आ जाता है शीर्ष स्थान पर और बात करें यहां पर जमीनी स्थर से 150 मीटर उपर अगर आप से बोला जाए तो यहां पर राजस्थान आ जाएगा इसका करेक् कोशन भारतिय फिल्म फेस्टिवल मेलबन 2023 में सर्वस्ट्रेश्ट फिल्म का पुरुसकार किसने जीता है तो यह जीता गया है स्थीता रामा मोवी के द्वारा ठीक है तो राइजिंग ग्लोबल सूपर्स्टार पुरुसकार दिया गया है कार्तिकारियन को और बेस्ट डॉकिमेंट्री दी गई थी तुकिलर टाइगर को राइट नेक्स्ट है कोशन आपका किस राजे सरकार ने मुख्यमंत्री स्वार मिशन शुरू किया है तो मुख्यमंत्री स्वार मिशन को मिघालय राजे सरकार द्वारा शुरू किया गया है नेक्स्ट है फ्रें में बनाया जाएगा राइट नेक्स कोशन अकांशी जीला कारेक्रम के तहट नीती आयो की डेल्टा रैंकिंग 2023 में कौन सा जीला सीर्ष्थान पर रहा है तो यहां पर सबसे शीर्ष्थान पर रहा है या राइचूर करनाटक नेक्स कोशन देखिए अगस 2023 में आईक्यू एय एशिया राइट देखते हैं अगले कोशन को 2023 में यू के संसत के हाउस ऑफ लार्ड्स द्वारा सशक्त महिला आइकोन पुरुसकार से किस भारतिय लेखिगा को समानित किया गया है तो यहां पर सशक्त महिला आइकोन पुरुसकार को दिया गया है माईरा ग्रोवर को ओके इसको भी याद रखिए ये भी आपके लिए काफी इंपोर्टन है नेक्स देखिए डबलो एचो ने अगस्ट दो हजार तेईस में किस कोविट स्ट्रेन को वेरियंट ओफ इंटरेस्ट घोशित किया गया है एरेस नामा कोविट स्ट्रेन को राइट नेक्स कोशन देखते वेश्विकливability सुचकांग दो हजार टेईस में दुनिया के सबसे अधिक रहने वाले योग शेहर की सूची में कौन सा शेहर शीर्ज स्थान पर रहा है तो यहाँ पर वीयना ऑस्ट्रिया रहा है शीर्ज स्थान पर तो इस सुचकांग में चार भारती शेहर ते जिसमें से Economist Intelligence Unit, London, UK Next question को देखिया, आपका next question है यहाँ पर 15 अगस 2023 को भारत ने अपना कौन सा स्वतंतरता दिवस मनाया है तो भारत ने यहाँ पर अपना 77th स्वतंतरता दिवस को मनाया है Theme दिया गया था इसका Nation First, Always First Next है भारत का सबसे बड़ा सूचना प्रद्योगिगी हब, IT हब कहां मनाया जाएगा तो इसको सूचना प्रद्योगिगी हब यानि कि सबसे बड़ा IT हब लखना उत्तर प्रदेश में मनाया जाएगा अगला कोशन है 2023 में विश्व स्वास्त संगठन दबलो एचो का प्रदम पारंपरिक औशदी वैश्विक शिकर समेलन कहां आयवजित किया जाएगा तो इसको आयवजित किया जाएगा गांधी नगर गुजरात में अगले कोशन की तरफ भारत में अपरेंटिस ट्रेनिंग में इंडस्ट्री और यवाओं की भागीदारी बढ़ाने के लिए नेशनल अपरेंटिस प्रोमोशन स्कीम नेपीएस में डारेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर स्कीम किसने लॉंच की है तो डारेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर स्कीम को लॉंच किया गया है धर्मेंदर प्रधान के द्वारा जो हमारे सीख्षा मंतरी है हर घर तिरंगा अभियान को शुरू किया गया है उत्तर प्रदेश में अब जल्दी से बागे सारे को भी करते हैं आप बस एंड तक यहां पर जुड़े रहें और अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है अभी तक अगर आपने यहां पर लाइक नहीं किया वीडियो को तो जरूर वीडियो को लाइक करें ओकी नेक्स्ट है प्रदान मंत्री नरेंदर मोधी ने संत रवीदास मंदिर की अधार शीला कहां रखी है तो संत रवीदास मंदिर को बनाया जाएगा मध्या प्रदेश में राइट नेक्स कोशन है 2023 में स्वतंतरता दिवस के अवसर प प्रदान मंत्री नरेंदर मोधी ने पारंपरिक शिल्प कोशल को बढ़ावा देने के लिए किस योजना को शुरू किया है तो यहां पर पारंपरिक शिल्प कोशल को बढ़ावा देने के लिए विश्व कर्मा योजना को शुरू किया गया है बात करते हैं अगले कोशन की तो देखे एशिया में पहली बार किस परमानू रियाक्टर सेंटर को जनता के लिए म्यूजियमें परिवर्तत किया जा रहा है तो यहाँ पर पहला ऐसा परमानू रियक्टर जिसको यहाँ पर म्यूजियमें कनवर्ट किया जा रहा है वो है अपसरा परमानू रियक्टर ठीक है बात करते हैं फ्रेंड्स अगले कोशन की राजकोशिय स्वास्त रिपोर्ट रैंकिंग 2023 में कौन सा राज्य सीष उस्थान पर रहा है तो यहाँ पर महाराष्ट रहा है सीष उस्थान पर ओके नेक्स कोशन है फ्रेंड्स आपका टेनिस टोर्नमेंट केनेडियन ओपन 2023 में पूरुष एकल का खिताब किसने जीता है तो पूरुष एकल का पहल को दिलनी मेट्रो जवरा शुरू किया गया है नेक्स्ट है युनेसको ने भारत में वाटम मैनेजमेंट सिस्टम के लिए पहली बार कि शहर को चुना है तो यह चुना गया है ग्वालियर मध्या प्रदेश नेक्स्ट है ICC प्लेयर ऑफ दम मन्त जुलाई 2023 का खिताब कि ने जीता है तो ICC प्लेयर ऑफ दमंत बन गए है जुलाई में कौन देख लीजे क्रिस वोक्स और ऐशले गाड़नर ओके तो फ्रेंट्स आपको इनका किस कंट्री से यह हैं यह भी याद रखना है तो कि एक्जाम में यह भी आपसे पूछा जा सकता है बढ़ते हैं अगले मंत्री संग्रालाय और पुस्तकालाय सोसाइटी बढ़ते हैं अगले कोशन की तरह फ्रेंट्स देखे आपका अगला कोशन है यहाँ पर अगस्ट 2023 में केंद्रे मंत्री अमिश्चा ने इफको नैनो यूरिया प्लांट के अधार शीला कहा है तो इफको नैनो यूरिया प् नहीं है तो यहाँ पर लगात्तार आइससी प्लेयर आवदा मंथ जीतने वाली यानिकि इन्होंने लगात्तार इस अवार्ड को जीता है यह जीता गया है ऐश्ले गार्डनर के द्वारा जो की ऑस्ट्रेलिया टीम से हैं नेक्स्ट है राश्ट्र प्रती दुरापदी मुर प्रत्सकार देने की राइट नेक्स्ट है 2023 में किस भारतिया गाइडड मिसाइल पोत ने सिंगापूर के 77 स्वतंतता दिवस्वारों में भाग लिया तो यहाँ पर इनस कुर्लीश जो है इसमें भाग लिया था नेक्स्ट कोशन है ब्राजील के स्टार फुट्बॉल नेमा हक कौन है तो इस पुस्तक को लिखा गया है आशुतोष अगनी होतरी के द्वारा राइट नेक्स्ट है पारकिस्तान के नए कार्यवाहग प्रधान मंत्री कौन बने हैं तो यहाँ पर केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर कहे जाते हैं यह है अनवारुल हक काकर राइट फ्रें लेट्रो फर्टिलाइजेशन तो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं यहां पर हमने सिर्फ वन लाइनर को लिया है आपको ज़्यादा डिटेल हम यहां पर नहीं बता रहे हैं यूंकि जो डिटेल वाली वीडियो है न अगस्त की वह अलरड़ी अपलोड़ेट है चैनल में तो नेक्स कोशन है आपका भारत में इलेक्ट्रिक बस सेवा को बढ़ावा देने के लिए केंदर सरकार ने वर्ष 2023 में किस पर योजना को मंजूरी दी है तो यहां पर इलेक्ट्रिक बस सेवा को बढ़ावा देने के लिए PME बस सेवा को मंजूरी दे दी गई है नेक्स कोशन किस राजसरकार ने निशुलक अन पुर्ण फुड पैकेट योजना शुरू की है तो निशुलक अन पुर्ण फुड पैकेट योजना को शुरू किया गया है राजस्थान के द्वारा नेक्स्ट कोश्टन है फ्रेंट्स आपका भारत का पहला ड्रोन परिक्षन केंदर कहा स्थापित किया जाएगा तो ड्रोन परिक्षन केंदर को वल्लम वडागल यानि कि जो ये तमिल लाडों में सिच्वेटेड है वहाँ पर कराया जाएगा नेक्स्ट कोशन है प्रजनन और बाल स्वास्त आर्सियेच सेवाओं का पूर्ण डिजिटली करन करने वाला भारत का पहला राज्य कौनजा बनेगा तो यहाँ पर आरसियत सिवाओं को पूर्ण डिजिटल करने वाला भारत का पहला राजे राजस्थान बनने जाएगा तो परशुत्तम रुपाला द्वारा समावेशी विकास के तहट पशुधन के लिए एहल्प कारेक्रम को शुरू किया गया है इसका गुजरात राजय में ठीक है नेक्स कोशन है फ्रेंट्स आपका 2023 में किस भारती अमेरिकी अर्थशास्त्री को हावर्ड विश्विद्दाले के जोर्ज लेडली पुरुसकार से समानित किया गया है तो यहां पर इने राज चेटी को समानित किया गया है हावर्ड विश्विद्दाले के जोर्ज ल पूर में तो यहां पर इसमें भारत की कौन सी पोस्ट शामिल थी तो इसमें से आयनस कुली इश्व है यह इसमें शामिल थी बढ़ते हंगले कोशन की तरफ राश्ट्री वनस्पती अनुसंधान संस्था CSIR NBRI ने राश्ट्री फूल लोटस की कौन सी किस्म लॉंज की है तो यहां पर चिकित्सा उतपाद विनियम को सहयोग के लिए सूरी नाम के साथ यहां पर भारत ने समझोता किया है नेक्स कोस्टिन को देखिए Advanced Weapons and Equipment India Limited कानपूर में जुस्थित है ने किस नाम से भारत की पहली लंबी दूरी वाली रिवालवर लॉंज की है तो यहां पर भारत की सबसे पहली लंबी दूरी वाली रिवालवर का नाम रख दिया गया है प्रबल ओके अगला है एशाय विकास बैंक यानिकी ADB ने यह दिया है मिघालाय राजे को ओके नेक्स कोशन है फ्रेंट्स आपका यहां पर डिडियों के पूर महानिदेशक और भारत के परमानु कारेक्रम में महत्वपूर्ण भूमी का निभाने वाले प्रमुक व्यानिक VF VS अरुना चलम का न CBIC के नए अध्यक्ष कौन बने हैं तो CBIC के नए अध्यक्ष बन गए हैं संजय कुमार अगरवाल नेक्स्ट है भारत में 508 रेलवे स्टेशनों के पुनर विकास के लिए अगस्ट 2013 में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने किस योजना को शुरू किया है तो यहां पर इस क्या उपनाम दिया है तो X59 का नया और या फिर न्यू उपनाम जो है यह दिया गया है सन ओफ कॉनकॉर्ड इसको भी आप टिक करें यह भी आपके लिए खाफी इंपोर्टेंट होने वाला है नेक्स जेखे अलप संखियक समुदायों शेशंबंडित अभिहारती को निशल कोचिन प्रदान करने के लिए अलप संखियक कारेमंत्राले ने किस योजना को शुरू किया है तो यहां पर शुरू किया गया है नया सवेरा नामक योजना बढ़ते हैं गले कोशन की तरफ यूक्रेन शांती शिखर सम्मेलन 2023 यानि कि यूक्रेन पे समिट 2023 कहां आयोजित की गई है तो इसका आयोजन हुआ था जेदा साउधी अरब में और भारत की अध्यक्षता की गई है अजीत दोबाल के दौरा जो कि हमारे राश्ट्रे सुरक् बढ़ो और जियो अभिहान को शुरू किया गया है राजस्थान राज के द्वारा नेक्स्ट है वासिपू यक्कम योजना किस राजशरका ने शुरू किया है तो इसको शुरू किया गया है तमिल नाडू राज के द्वारा अगला कोशन देखिया माला बार बहुपक्षि नौ्सेनिक अभ्यास 2023। कि मेजबानी किश्देश ने की है। तो इस बहुपक्षिय नौ्सेनिक अभ्यास की मेजबानी कर रहा है省 थे आहस्ट्रेलिया और इसमें शामिल हो रही है भारत अमेरिका जपान और अश्ट्रेलिया यहाँ पर भारत से INS कौलकता और INS सहाधरी जो है इसमें भाग लेने वाली है शामिल होने वाली है और इसका ये 27 संस्क्राण था ओके नेक्स्टे फ्रेंट्स आपका अगला कोशन देखिए भारत का पहला on-site प्रतिष्टित स्थल संग्रालय कहां स्थापित किया जाएगा तो भारत का सबसे पहला यहाँ पर on-site प्रतिष्टित स्थल संग्रालय को शुरू किया जाएगा आदी चन्ना लूर तमिल नाडू में बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ तो देखिए बारिदी सुरूंगों का पता लगाने के लिए निराक्षी नामक भारत का पहला underwater mine detection किसने launch किया है तो निराक्षी नामक भारत का पहला underwater mine detection launch किया गया है garden reach ship builders and engineers GRSE Kolkata के द्वारा ओके फ्रेंट ये जी ये जी आरेसी का full form है garden reach ship builders and engineers ओके नेक्स्ट को देखिए किस संस्था ने cheer for इंडिया अभियान के तहेत हला बोल नामक एक short movie series की शुरू किया गया है sports अथारिटी ओफ इंडिया के द्वारा नेक्स्ट है किस देश ने हिंदुस्तान एरोनाटिक्स लिमिटेड एचे एल से दो डोर नियर 228 विमानु को खरीदने की घोशना की है तो गुवायना देश ने यहाँ पर एचे एल के साथ इस समझोते को साइन किया है नेक्स्ट है कम स्थापित किया गया है तो इसको स्थापित किया जाएगा जैपूर में तो जैपूर राजस्थान में इंटीडियरेट थीटर कमान को शुरू किया जाएगा विश्व आदिवासी दिवस 2023 यानि कि वर्ल्ड ट्राइबल डे कब मनाया गया है तो इसको मनाया गया है 9 अगस्त को थीन ता इसका इंडिजीनस यूथ as agents of change for self determination बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ देखें किस देश ने महिलाओं के लिए दुनिया की पहली प्रसवोत्तर अवसाथ रोकताम गोली जुर्जुवे की मंजूरी दी है तो जुर्जुवे की मंजूरी याँ पर दी गई है अमायरिका देश के द् नेक्स्ट है बैडमिंटन टोर्नमेंट ऑस्ट्रेलिया ओपन 2023 में पुरुष एकल की खिताब किसने जीता है तो बैडमिंटन टोर्नमेंट ऑस्ट्रेलियन ओपन में पुरुष एकल का खिताब जीता गया है वेंग होंग यांग के द्वारा जो की चीन से हैं और महिला एकल में जीता गया है बेवेन जांके द्वारा जो की अमेरिका से आती है ओके नेक्स कोशन है फ्रेंड्स आपका उचाई वाले छेत्रों की निगरानी के लिए भारती सेना में किस त्वदेशी रूप से विक्सित हत्यारों लोकेटिंग रेडार को शामिल किया गया है तो लोकेटिंग रेडार को शामिल किया गया है यहाँ पर स्वाती माउंटेन में नेक्स कोशन है आपका अंडर सत्रा विश्व कैड़ेट कुष्टी चैंपियंशिप 2013 का आयोजन कहा हुआ है तो इसका आयोजन इस्तानबुल तुर्की में किया गया भारत का स्थान इसमें छटवा था यहाँ भारत ने कुल 11 पदक को जीता है जिसमें से 1 गोल्ड, 7 सिल्वर और 3 ब्रॉंज है पहला इस्तानबा जापान जिसने कुल पदक यहाँ पर 12 जीते हैं जिसमें से 9 गोल्ड है और 3 सिल्वर है नेक्स देखें केरल विधान सभा ने केरल राजिय का नाम बदलकर नया नाम क्या रखने की प्रस्तावित पारित चिए तो केरल का नया नाम यहाँ पर रखने के लिए प्रस्ताव पारित किया गया है केरल राज्य के द्वारा तो इसका जो नया नाम होने वाला है अगर यह हो जाता है पास तो केरलम नेक्स्ट है भारत के पहले मानव युक समुद्रायान मिशन के लिए किस पंडुब्बी को विक्सित किया गया है तो यहाँ पर मतस्य मतसे 6000 नामक पंडुब्बी को यहाँ पर इसके लिए विक्सित किया गया है बात करते हैं अगले कोशन की रक्षा मंतराला के कम्प्यूटर्स में अब Microsoft Operating System की जगा किस स्वदेशी Operating System का इस्तमाल किया जाएगा तो यहाँ पर रक्षा मंतराला के कम्प्यूटर्स में Maya OS नामक Operating System को यूज किया जाएगा अगला है किस राजे ने महिलाओं के लिए इंद्रा गांधी मुफ्थ स्मार्टफोन योजना शुरू की है तो इंद्रा गांधी मुफ्थ स्मार्टफोन योजना को शुरू किया गया है रजस्थान राजे के द्वारा नेक्स है कोशन Formula One Race Belgium Grand Prix 2023 का किताब किस ने जीता है तो ये जीता गया है मैक्स वरसे टैपन के द्वारा जो की Red Bull टीम से आते हैं नीदरलैंड की ये टीम है बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ अगला कोशन है यहाँ पर ताइवानी कंपनी Foxconn Technology ने भारत में Mobile Ports Parts का प्लांट लगाने के लिए किस राजसरकार के साथ 1600 करोड रुपे के स्वादे को प्रहस्त ताक्षर गिये हैं तो यहाँ पर ये तमिल नाडु राजसरकार के द्वारा Foxconn Technology के साथ इनका ये डील हुआ है बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ देखे भारतिय सेना में किस राजसरकार के अधिकारे और उसके उपर के राजसरकार के लिए एक समानवर्दी लागा कू की गई है तो यहाँ पर ब्रिगेडियर और उससे उपर के जो राजसरकारे होंगे उनके यहाँ पर समानवर्दी होने वाली है निप्टान के लिए वित्मंत्राले ने किस योजना को शुरू किया है तो यहाँ पर वित्मंत्राले द्वारा शुरू किया गया है विवाद से विश्वाश दो स्कीम को ओके नेक्स्ट है क्रिकेट टोर्नमेंट UST20 लीग का पहला संसकरण किसने जीता है तो ये जीता गया है मुंबई इंडियन्स नियू यूर्क के द्वारा नेक्स्ट कोश्चन है फ्रेंड्स आपका यहाँ पे किस राजिक के कन्या कुमारी मैटी केला जडेरी नामकटी और चेडी बुड़्डा साडी को भोगेलिक संकेत तक टैग ब्रदान किया गया है तो यहाँ पर जी आई टैग दिया गया है इन तीनों को कहां का तमिल नाडू का नेक्स्ट है केंदर सरकार ने बिहार रोट्स प्रोजेक्ट के लिए किस संस्था के साथ 295 मिलियन डॉलर का समझाता किया है तो यह किया गया है ऐशिया विकास बैंक के साथ में फ्रेंट्स बात करते हैं अगले कोशन की ऐशिया थेज बिलłe जाते हैं कहां आयोजित किया जाएंगे तो इसका जो आयोजन है होंग जाओ चीन में किया जाएगा और ये इसका उन्वी स्वा संसकरण होने वाला है नेक्स्ट है How Prime Minister Decide नामक पुस्तक को किस ने लिखा है तो इस पुस्तक को लिखा गया है नीर्जा चौधरी के दौरा नेक्स्ट है शोलो अना बाबलू, भिटार किता आत्मा जिबानी किस भारतिय खिलाडी की आत्मकता है तो ये सुबरत भटाचारे की आत्मकता है जो की फुटबॉल के प्लेयर है नेक्स्ट कोशन है किस आर्टिफिशल इंटेलिजेंस कंपनी ने वर्ल्ड कॉइन क्रिप्टो प्रोजेक्ट लाँज किया है बात करते हैं अगले कोशन की किस राजे सरकार ने सहयोग तुराष्ट जनसंक्या कोश UNFPA के सहयोग के साथ जस्ट आस्क नामक AI संजालिद चैड़वोट लाँज किया है तो ये मध्यप्रदेश राजे के साथ इनोंने ये लाँज किया है इस चैड़वोट को नेक्स कोशन है फ्रेंड्स आपका कहां कि एतिहासी कर्ण कोट टीले से महाबरत कालीन की मिट्टी के बरतन के साक्ष मिले हैं तो ये मिले हैं फतेहाबाद हर्याना के पास से ओके हैं नेक्स्ट है ग्रैंड मास्टर विश्वनाथन आनंद को पचाड कर फाइड विश्वरैंगिंग के भारत में सीर्श सतरंज खिलाडी कौन बन गए हैं तो ये बन गए हैं डोना रुमा कुकेश यानि कि दी कुकेश भी आप कहा सकते हैं और पहला स्थान याँ पर है मैंगनस कालसन का जोकी नार्वे से हैं इसको भी आप डबल टिक करें काफी इंपोर्टन है आपके लिए ये कोश्टन नेक्स्ट है भारत में पहली बार लुप्त प्राइ हिमाली गिद जिप से बालेंसिस का सफल प्रजिनन कहां किया गया है तो ये यहाँ पर गुभाटी चिडिया घर असम में किया गया है अगला कोश्टन है फ्रेंट्स आपका तीस हजार कलाकारों का डिजिटल कृतियों को चंदर्मा पर संग्रहित करने के लिए कौन सा मिशन शुरू किया गया है तो ये यहाँ पर लूनार कोडेक्स मिशन को लाँच किया गया है फ्रेंट्स बात करते हैं अगले कोशन की भारतिय रेलवे 5G टेस्ट बैड के लिए किस प्रद्योगी की संस्थान के साथ समझोरता ग्यापन पर हक्स्थाक्षर किये गये है तो यहाँ पर यह किया गया है IIT मदरास के साथ में फ्रेंट्स आपका अगला कोशन है सीख्षा मंदराला ने राश्ट्रिय सीख्षा प्रद्योगी की मंच दीख्षा को आधुनिक बनाने के लिए किस क्लाउड इंफ्रस्ट्रक्चर का चैन किया है तो इन्होंने यहाँ पर उरेकल को यहाँ पर सेलेक्ट किया है बात करते हैं अगले कोशन की वैग्यानिको द्वारा आफ्रिकी लोगों में खोजा गया जीन वेरियंट CHD1L किस रोग को नियंद्रित करता है तो यह नियंद्रित करता है HIV को बात करें इसके फुल फार्म की तो देखें क्रोमर डोमेन हेलिकेस DNA बाइनिंग प्रोटेन यह इसका फुल फार्म है अगला कोशन है किस भारतिय अमेरिकी महिला को सॉल्ट लेक सिटी में FBI के field office की head नियुक्त किया गया है तो यह नियुक्त किया गया है शोहिनी सिन्हा को तो फ्रेंट्स आपका अगला कोशन है किस देश के वैग्यानिकों ने कमरे के तापमान वाले सूपर कंड़क्टर LK99 की खोच की है तो इसकी खोच की गई है डक्षिन कोरिया के द्वारा Next है किस देश के वैग्यानिकों ने मलेरिया को खतम करने के लिए TC1 नामक बैक्टीरिया की खोच की है तो TC1 नामक बैक्टीरिया की खोच की गई है स्पेन के द्वारा Friends आपका अगला कोशन है किस भारतिय मोल के व्यक्ति को टेसला का नया मुख्य वितिय अधिकारी नियुक्त किया गया है तो टेसला के मुख्य वितिय अधिकारी नियुक्त की गया है वैभव तनेजा ठीक है तो इसको इंगलिश में Chief Financial Officer भी कहा जाता है ओके किसे समायत किया गया है तो यहाँ पर जयेश शैनी को ग्लोबल लीडर अवार्ड दिया गया है तो सबसे ज़्यादा मौत जो है इसमें हुई है नई दिल्ली में बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ तो देखिए ट्राइकोमा को खतम करने के लिए डबलो एचो द्वारा मानेता प्राप्त करने वाला अठारवा देश कौन सा बना है तो यहाँ पर यह मिल गया है एराग को नेक्स कोशन को देखिए गैंडो के संरक्षन के लिए किस राजसरकार ने राइनो टास्क फोर्स गठित करने की घोशना की है तो यहाँ पर बिहार राजे द्वारा राइनो टास्क फोर्स गठित करने की घोशना की गई है नेक्स्ट कोश्चन को देखिए विश्वतीरंदाजी चैंपियंशिप 2023 में वेक्तिगत खिताब जीतने वाली पहली भारतिय तिरंदाज कौन बनी ये बन गई है आदिती गोपीचन स्वामी और इसका आयोजन कहां पे हुआ था विश्वतीरंदाजी चैंपियंशिप का किया है कि फ्रेंट्स नेक्स्ट कोश्चन है आपका भारत ने किस देश में स्वच पानी के भंडारन और आपूर्टी के लिए मोटुफाओ कंक्रीट वाटर सिस्टन स्वच जल परियुज़ा में साथ लाग अमेरिकी डॉलर वित्तिय सहायता प्रदान करने ही घोशना की है तो यह की गई है तुवालू द्वीप के लिए तुवालू आइलेंड के लिए यह दिया गया है नेक्स्ट कोश्चन है आपका रवी आई ने यूपी आई लाइट पर आफ लाइन माध्यम से एक पहला यूमनाइट पाइलेट रोबोट किस देश के शोदकरताओं ने विक्सित किया है तो इसको लांच किया गया या मिनी विक्सित किया गया है दक्षीन कोरिया के द्वारा नेक्स्ट कोश्चन है यहाँ पर आपका अनक्लेम्ड डिपॉसिट्स का पता लगाने के लिए आर्बी आई ने किस केंद्रिकित वेब पोर्टल को लांच किया है तो यहाँ पर उद्गम पोर्टल को लांच किया गया है इसका फुल फॉर्म दिया गया है अनक्लेम्ड डिपॉसिट्स गेटवे टू एक्सेस इंफॉमेशन राइट यह भी आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टन्ट है नेक्स कोशन देखिए भारत वा दक्षिनी एशिया का पहला स्ट्रीट सर्किट के शहर में स्थापित किया गया है तो इसको यहाँ पर स्थापित किया गया है चिन्नाई में नेक्स्ट है राश्ट्रपती द्रौपती मुर्मो ने नाशामुक्त भारत अभयान के अंतरकत माई बेंगौल Addiction Free Bengal अभयान को कहाँ शुरू किया है तो इन्होंने इसे शुरू किया है 대क्ता में है को के टैक्स देखें प्रधानमंतरी उच्छतर सिख्षाब्यान पीम उशा को किस ने शुरू किया है तो इसको शीकषाand faga शुरू किया गया है नेक्स्ट है केंद्रिय जल आयो CWC ने भारत में वास्तविक समय में भविश्यवार्णी के लिए किस मुबाइल आप को लॉंच किया है तो यह फ्लड वॉच आप को लॉंच किया गया है CWC के द्वारा अगला कोशन है डॉप टेस्ट में फेल होने पर डोपिंग रोधी पैनल ने भारत की उडिशा राज की सबसे तेज धाविका दूती चंद पर कितने साल का प्रतिबंद लगाया है उनके उपर लग गया है चार साल का प्रतिबंद राइट बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ सेभी के पूर्ण कालिक सदस्यों के रूप में किसे नियुक्त किया गया है तो यहाँ पर होल टाइम मेंबर के रूप में कमलेश वार्ष ने और अमरजीत सिंग को नियुक्त किया गया है नेक्स्ट है अगस्ट 2023 में भारत के चुनाव आयुक्त अरुन गुयल ने किस किस टीम ने जीता है तो इसको जीता गया है मैंचेस्टर सिटी एफसी के द्वारा फ्रेंट इसको भी आप टिक करें काफी इंपॉर्टन है यह कुश्टन एक्जाम के लिए नेक्स्ट है पूरवी लदाक में विश्व के सबसे उचे लिकारो मिगला फूक्षे वोटर मार का निमान किस ने किया है तो यह किया गया है सीमा सडक संगटन के द्वारा नेक्स्ट है किस भारतिय को विश्व एथलेटिक्स के चार उपाधक्षियों में से एक के रूप में चुना गया है तो आदिल सुम्री वाला को चुना गया है विश्व एथलेटिक्स के चार उप माध्यक्षों में से एक नेक्स देखें किस राजी सरकार ने महिलाओं का श्रम शक्ती भागिदारी को बढ़ाने के लिए कुसीना माने पहल शुरू किया है तो इसको शुरू किया गया है करनाटक राज के द्वारा फ्रेंड्स आपका अगला कोश्चन है बच्चे को ई-learning व बैंकिंग वित्तिय कंपनी पावर फाइनेंस कोपरेशन की पहली महिला अध्यक्ष और प्रबंध निदेश्यक कौन बनी तो यह बन गई है यहां पर परमिंदर छोप रहा है तो यह इसकी फर्स्ट वुमें चेर्में और मैनेंजिंग डिरेक्टर एमडी बन गई है तो फ सबह अध्यक्ष ओम बिर्ला ने नौवे राष्ट मंदल संसदिय सम्मेलन का उध्गाटन कहां किया है तो इसका उध्गाटन किया गया है उतायपूर राजस्थान में थीम था इसका Strengthening Democracy and Good Governance in Digital Age Next Question है निकारगुआ में भारत के नए राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है तो सुमित सेट को यहाँपर नियुक्त किया गया है यहांके नए राजदूत के रूप में नेक्स्ट है किस राज्य सरकार ने भारी बारश के कारण मानव जीवन और संपत्ति को हुए नुकसान को देखते हुए पूरे पहाड़ी राज्य को प्राकृतिक आपदा प्रभावित छेतर घोशित किया है तो देखे पूरे राज्य को यहाँ पर हिमाचल प्रदेश को का फाइटिंग दा वर्ल्स डेद्लियस्ट किलर दा मस्किटो ओके नेक्स्ट कोश्टन है फ्रेंड्स आपका दो हजार तेस में भारत के किन युवाओं ने अंतराश्ट्रिय यंग इको हीरो पुरुसकार जीता है तो यहाँ पर जीता गया है देख लीजिए करना वरस्तो होगी इहा दिक्षित मान्या हर्श मननत कौर और निर्वान सुमानी के द्वारा नेक्सट है भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिट्ड बी-पी-Ce-ल के नए ब्रैंड अमजडर कौन बने हैं तो बी-पी-सी-ल के नए ब्रैंड अमजडर जो बन गए हैं वो है गांधी मेमोरियल ट्यूलिफ गाडन जो कि श्रीनगर में है इसको यहाँ पर एश्या के सबसे बड़े पार्क के रूप में लंदन के वर्ल्ड बुक अफ रिकॉर्ड में दर्च किया गया है कि स्पेस एजन्सी का लूना 25 अंतरिक श्यान चंद्रमा की सता पर दुरगटना गरस्त हो गया है तो यहाँ पर रश्या का यानि कि रूस का लूना 25 अंतरिक श्यान जो है चंद्रमा की सता पर दुरगटना गरस्त हो गया था बारत निवकार एसस्मेंट प्रोग्राम भारत एंसी एपी की शुरुआत यानी इसको शुरू किस ने किया ये बताना है तो देखिए भारत एंसी एपी की शुरुआत नितिन गटकरी के द्वारा करी गई है नेक्स्ट है आपका कोशन 2023 में लगाता दूसरा अंडर 20 विशु जो है यह मनाया जाता है केरल में तो फ्रेंट्स यह हो जाता है काफ़ी important question आप जानते हैं बहुत सारे एक्जामी यह question देखा गया है ठीक है next question है आपका भारतिय राष्ट्रिय महासागर सूचना सेवा केंद्र ने नाविको और मचुवारों के लिए किस mobile app को launch किया है तो यहाँ पर इसके लिए launch किया गया है समुद्र एप को next question है friends आपका किस देश ने universal pension योजना शुरू की है तो बांगलादेश ने शुरू किया है universal pension योजना को next question है friends आपका किस देश के भातिक विज्ञानिकों ने superconductors के लिए संभावित प्रभाव वाले एक अध्वितिय दानव कंड demon particle की खोज की है तो यह demon particle की खोज अमेरिका के द्वारा किया गया है right next question है किस भारतिय स्कॉर्पीन सब्मरीन ने सबसे लंबे समय तक कि तैनाती का record बनाया है तो सबसे लंबे समय तक तैनाती का record बनाया गया है आयनस वागीर के द्वारा right next question है friends आपका डिजी यात्रा सुविधा प्राप्त करने वाला उत्तर पूर्व का पहला हवाई अड्डा कौन सा बना है तो उत्तर पूर्व का पहला हवाई अड्डा जिसने डिजी यात्रा प्राप्त किया है सुविधा को प्राप्त किया है व ग्राफीन प्रद्योगी क्योंकि नवाचार और व्यवसाई करण को बढ़ावा देने के लिए ग्राफीन औरोरा कारेक्रम का शुभारम कहां किया है तो यह करा गया है केरल राज में फ्रेंड्स आपका अगला कोशन है भारत का पहला स्वदेशी विक्सित E-Tractor CSIR Prima ET-11 किसने लाउंच किया है तो इसको डॉक्टर जीतेंद्र सिंग के द्वारा जोकी हमारे केंद्रे विज्ञान और प्रद्योगी की राज मंत्री है इनके द्वारा लाउंच किया गया है नेक्स कोशन है फ्रेंड्स आपका दक्षिनपूर्व एशिया के सबसे बड़े अलवनी करण सायंत्र की अधारशीला कहां रखी गई है तो इसकी अधारशीला पेरूर तलमन नाडो में रखी गई है फ्रेंड्स आपका अगला कोशन है विश्व जलसपता 2023 कब से कब तक म मनाया गया है 20 से 24 अगस्त तक और इसका थीम दिया गया था यहाँ पर सीट्स आफ चेंज इनोवेटिव सल्यूशन फॉर वाटर वाइज वर्ल्ड ओके नेक्स गोशन देखी यूपी आई इंटराॉपरेबल डिजिटल रुपया मोबाइल अप्लिकेशन लॉँश करने वाला पहला बैंक कौन है तो यूपी आई इंटराॉपरेबल डिजिटल रुपय पहला live stream वीडियो कौन सा बना है तो ये बन गया है चंदरायन 3 जो हुआ था उसका live stream सबसे ज़्यादा देखा गया है नेक्स कोशन है फ्रेंट्स आपका पांचवे राश्ट्रिय ए गवर्नेंस सेवा वितरन आकलन के अनुसार अधिक्तम ए सेवाय प्रदान करने वाला राज्य कौन सा बना है तो अधिक्तम ए सेवाय प्रदान करने वाला राज्य बन गया है हाँ पर मध्य प्रदेश फ्रेंट कोशन भी आपके एक्जाम के लिए काफी ज़्यादा इंपोर्टेंट हो जाता है कि नेक्स्ट कोशन है बैंकिंग सिवाओं को अधिक सूलब बनाने के लिए किस बैंक ने ओल इन वन आईरिस मोबाइल एप को लॉंच किया है तो आईरिस एप को लॉंच किया गया है येस पै किता गया है मैगनस कार्सन के दवारा जो कि नॉर्वे से हैं और आयोजन स्थल कहां था बाकू अजर्बैजान में इसका आयोजन किया गया था नेक्स कोश्टिन है इन फोस्टिस के नए ग्लोबल ब्रैंड अमबैज़डर रफेल नडाल बन गए है नेक्स है जी एस्टी जमा करने वाले लोगों को इनाम देने के लिए केंदर सरकार द्वारा 2023 में किस योजणा को शुरू किया गया है मेरा बिल मेरा अधिकार नामक योजणा को यहां पर हैं शुरू किया गया है नेक्स्ट है हंग्री विश्व चैंपियंशिप 23 में महिलाओं की 100 मीटर दौड में किस खिलाडी ने स्वर्ण पदक जीता है तो यहां पर शाह कैरी रिचार्ड सन ने जो कि अमेरिका से हैं इसे जीता है स्वर्ण पदक को ओके आफ्रीका में प्रमुक इलेक्ट्रिक मोटर साइकल क्रेड का उत्पादन करने वाली भारत की पहली कंपनी कौन सी बन गई है तो यह बन गई है वन इलेक्ट्रिक ओके अगला कोशन है प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी ने पंदरवे बिक्स शिखर सम्मेलन के दोरान बिक्स नेताओं को क्या उप दस नामक ड्रोन का अनावरण किया है तो इसको किया गया है इरान के द्वारा ओके अगला कोशन है यहाँ पर युनेसको ने किस राजसरकार के साथ आर्टिफिशल इंटेलिजन्स सिस्टम के नैतिक विकास और उपियोग के लिए समझोता किया है तो यह किया गया है रिक्ष दिवस के रूप में 23 अगस्त को मनाया जाएगा तो काफी इंपोर्टेंट हो जाता है यह पॉइंट अगला कोशन है किस राज या फिर केंदर शाषित प्रदेश ने बद्र वहा राजमा और रामबन सुलाई शहद को जी आई टाइग मिला है तो यह दिया गया है जम्मु कश्मीर को रिंट आपके एकजाम के लिए काफी इंपोर्टेंट है एसकी एकजाम में यह काफी जादा पूछ जाता है जो डीए टैग है उससे दे रिलेटेट पूश्एनक को पूछा जाता है एक नेक्स देखिए ब्ससी आई द्लारा भारत में आयोजित होने वाले सभी अंतराश्ट्री है और घरेलू क्रिकेट मैचो महिला और पूरुष दोनों इसका नया टाइटल स्पॉंसर किसको बना दिया है तो इसका नया टाइटल स्पॉंसर बना दिया गया है अगले कोशन की तरफ तो देखिए अगस्थ 2023 में प्रधान मंत्री जंधन योजना कि नौ वर्ष पूरे हुए हैं और यह कोजना को कब शुरू किया गया था यह आपको बताना है तो इस योजना को शुरू किया गया था 28 अगस्थ 2014 को तो आपका नेक्स कोशन है यहाँ पर क इक्षार्थियों को Cloud Causal Prosecution प्रदान करने के लिए किस पहल को शुरू किया है तो यहाँ पर Project अंबर को शुरू किया गया है इसके लिए अगला कोशन है आपका वायू प्रदूर्शन से निपटने के लिए वायू गुणमत्ता पूरुचितावनी प्रनाली अपनाने वाल तीसरा भारती शहर कौन सा बन गया है तो यहाँ पर तीसरा भारती शहर जो यहाँ पर बन गया है वो है कॉलकता ओके और पहले दो शहर कौन है इनमें से दिल्ली और मुंबई है ओके नेक्स कोशन है फ्रेंट्स आपका वर्ष 2023 में भारत की पहले यूनिकॉन कंपनी कौन स लिए किस राजे ने प्रशित जर्मन पेशेवर फुटबॉल लीग इसका नाम है बुंडेस लिगा के साथ समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये हैं तो यह किया गया है महरास्ट राजे के द्वारा ओके बात करते हैं अगले कोशन की तो देखे काजी रंगराश्ट्रिय उ वाला राज्य कौन सा बना है तो यहाँ पर सरवाधिक भागो की संख्यावाला राज्य बन जाता हैं मध्य प्रदेश और अगर आप से पूचा जाएंगी टाइगर रजव की भीतर भागों की सरवाधिक संक्या कहां पर है तो यह जिम्कौर्बट राष्ट्रे उद्यान जो की उत्तरा खण में है वहां पर है ठीक है नेक्स्ट कोश्च्ट अपका प्रवासी इश्टामी को कि पंजी करण प्रक्रिया में तेजी लाने के लिए किस राजय ने अतीथी पोटल को launch किया है तो अतीती पोटल को launch किया गया है केरिला राजे के द्वारा ठीक है नेक्स कोश्चन है फ्रेंट्स आपका Amazon वर्ष वनो कि रक्षा के लिए Amazon सहीयोग संधी संखटन शिकर समेलन कहां आयोजित हुआ है तो Amazon सहयोग संधी संक्रटन को आयोजित किया गया है बेलेम ब्राजिल में अगला कोशन है वित मंत्रालय द्वारा जारी आकड़ो के अनुसार वित वर्ष 2022 से 23 में प्रधान मंत्री जंधन योजना के लाभारतियों की संख्या सबसे ज़्यादा किस राजय में हो रही है तो यहाँ पर प्रधान मंत्री जंधन योजना के लाभारतियों की संख्या सबसे ज़्यादा बिहार राजय में रही है नेक्स कोशन बहतर इंटरनेट कनेक्टिविटी के मामले में दक्षीन एशियाई देशों की सूची में भारत के स्थान पर रहा है तो भारत यहां पर इसमें छटे स्थान पर रहा है अगला कोशन द्विपक्षी नौसेनिक अभ्यास जायत तलवार का यहुजन किंदो देश के बीच में हुआ है तो यहां पर जायत तलवार नामक नौसेनिक अभ्यास भारत और UAE के बीच में हुआ है तो दिखे बात करते हैं इसमें भारत की कौन सी जहाद इसमें शामिल थी तो आयनेस विशा का पटनाम और आयनेस त्रिकन दिश में शामिल थी और आयजन स्थलस का दुबाई है संयुक्त राश्च शंजथा इंटरगवर्मेंटल पैनल ओन क्लाइमेट चेंज के कारेकारी समोदों के पाध्यक्ष के रोप में न्यूक्त किया गया है तो यहाँ पर न्यूक्त किया गया है इसमें रमन सुकुमार को अगला question है आपका भारत के सर्वोच न्याले में अदालत परीसर में प्रवेश हिद्धू online electronic pass बनाने के लिए किस online portal को launch किया गया है तो देखिए ये भी आपके लिए काफी important है तो यहाँ पर सूसवागतम portal को launch किया गया है friends next question और ये आपका last question है तो भारत का पहला eco-friendly debit card RPVC किस ने launch किया है तो ये भी आपके लिए काफी important है तो यहाँ पर भारत का पहला eco-friendly debit card ATL payments bank के द्वारा launch किया गया है तो friends ये थे आपके सारे important questions तो हमने आपको यहाँ पर top 250 questions को करवाया है जो भी आपके exam point of view से बहुत जादा important थे तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा है वीडियो अगर अच्छा लगा है तो like और share जरूर करिएगा तो अब आते हैं आपके test questions की तरफ जिसका answer आपको हमें comment section में देना है यह question का answer आपको हमें comment section में बताना है ठीक है और friends साथ में जैसे मैंने आपको बताया हमारी paid PDF की website www.ravivokespdf.com यह है तो यहाँ पर आपको रवी सर की all subject PDFs मिल जाएंगी तो आप इसको जाके जरूर visit करें तो friends यह था हमारा आज का last slide I hope आपको वीडियो अच्छा लगा है वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को like और share जरूर करिए और जो questions आपको हमने test के questions दिये हैं इसका answer आपको हमें comment section में देना है तो friends तो मिलते हैं एक और important topic के साथ अगले वीडियो में till then thank you have a nice day